रामपुर विधानसभा उपचुनाव में प्रत्याशियों की किस्मत अब ईवीएम में कैद हो गई। तस्वीरें आप देख सकते हैं। यहाँ पे अगर बात करें जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार आकाश सक्सेना थे और Samajwadi Party के उम्मीदवार असीम राजा थे, तो दोनों की किस्मत अब इस ईवीएम में कैद हो गई। और अब जिस तरीके से आज दिन भर मतदान चला और जो शाम पाँच बजे तक मत प्रतिशत था वो इकतीस दशमलव दो नौ मत प्रतिशत रहा है। और जिस तरीके से रामपुर का इतिहास रहा है कि यहाँ पे जो मत प्रतिशत है वो हमेशा ज़्यादा हुआ करता था, लेकिन इस बार कमोबेश मत प्रतिशत काफ़ी कम देखने को मिला। और अब यहाँ पे जितने भी पीठासीन अधिकारी हैं इस ईवीएम को मंडी परिषद में जमा करने के लिए जा रहे हैं। 8 दिसंबर को जो प्रत्याशी है उनके भाग्य का निर्णय होगा कि कौन आखिर यहां से विजेता होता है, क्योंकि जिस तरीके से हेट स्पीच के मामले में आजम खान की सदस्यता गई थी, उसके बाद यहां पे विधानसभा का उपचुनाव हो रहा है। और ऐसे में अब तमाम सारे जो लोग हैं वो यहाँ पे जिस तरीके से चुनाव में शामिल हुए और चुनाव की पूरी प्रक्रिया हुई, उसके बाद अगर बात करें तो अब जितने भी प्रत्याशी थे यहाँ पे, खासतौर से अगर बात करें तो दो प्रमुख प्रत्याशी थे, Samajwadi Party से आकाश, Samajwadi Party से असीम राजा और भारतीय जनता पार्टी से आकाश सक्सेना, दोनों की किस्मत अब ईवीएम में कैद हो गई, जिसका निर्णय 8 दिसंबर को होगा। कैप्टन सुनील पांडे के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, रामपुर।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।